आप सभी को महाशिवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाई। इस कार्यक्रम में उत्तर प्रदेश सरकार के पर्यटन एवं संस्कृति मंत्री श्री नीलकंठ तिवारी जी, एमिटी यूनिवर्सिटी के chancellor doctor Atul Chauhan ji, vice chancellor doctor Balvinder Shukla ji, Amity परिवार में मेरे युवा साथियों, कार्यक्रम से जुड़े प्रबुद्धजनों, आप सबको मैं आज का विशेष पर्व है जिस पर्व पर भगवान शिव और माता पार्वती की कृपा हम पर बनी रहे और हमारी सभी मनोरथ, हमारी सभी कामना पूरी हो, समाज के सभी लोगों का कल्याण हो, ऐसे हम आज के पर्व पर शुभकामनाएं देते हैं और आशा करते हैं कि भगवान हम पर सब पे कल्याण बनाए रखेगा। एमिटी यूथ फेस्टिवल के दसवें संस्करण में आप सभी प्रतिभाशाली छात्रों एवं एमिटी विश्वविद्यालय संकाय से सदस्यों से जुड़कर मुझे बहुत प्रसन्नता हो रही है। एमिटी विश्वविद्यालय एक ऐसा शिक्षण केंद्र है जहां शिक्षा, तकनीकी शिक्षा के साथ संस्कारों की शिक्षा दी जाती है। आज इस कार्यक्रम में अपना टैलेंट दिखाने के लिए, अपनी क्रिएटिविटी दिखाने के लिए, अपना कॉम्पिटिटिव स्किल दिखाने के लिए आप सब छात्र छात्राएं, नौजवान जिस जोश के साथ हिस्सा ले रहे हैं वह प्रशंसा योग्य है। अतः सबसे पहले मैं हिस्सा लेने वाले विद्यार्थियों, नौजवानों को इस अवसर पर बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं और विशेष रूप से इस कार्यक्रम के आयोजन करने के लिए एमिटी प्रशासन और विश्वविद्यालय के संचालकों को बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं। देश के सर्वांगीण विकास के लिए शिक्षा एक अनिवार्य कारक है और इस क्षेत्र में सरकार के सभी प्रयासों के साथ साथ निजी क्षेत्र की भागीदारी भी आवश्यक है। ऐसे में एमिटी जैसी शिक्षण संस्थाएं बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर उपलब्ध कराती है तथा छात्रों को अध्ययन के लिए उपयुक्त माहौल एवं अवसर प्रदान करती है। इसके लिए वे निश्चित साधुवाद के पात्र हैं। साथियों, ज्ञान के क्षेत्र में हमारे देश की अपनी एक पहचान रही है। ये पहचान सदियों पुरानी है। कहते हैं कि शून्य का आविष्कार भारत में ही हुआ। आज ज्ञान के क्षेत्र में भारत विश्व का नेतृत्व कर रहा है और उस नेतृत्व में विशेष भूमिका देश के नौजवानों की है। शून्य से मंगलयान तक की हमारी यात्रा रही है। उपनिषद से उपग्रह तक का सफर हमने तय किया है। ऐसी उपलब्धियों से देश का गौरव बढ़ा है। आज का समाज टेक्नोलॉजी ड्रिवन है। इनोवेशन टेक्नोलॉजी, स्किल डेवलपमेंट ही समाज को गति एवं ऊर्जा दे रहा है। ऐसे में आवश्यकता है कि हम अपनी सभ्यता और संस्कृति की जड़ों से जुड़े रहकर आधुनिक विज्ञान, कला और तकनीकी के शिखर की ओर अग्रसर हो। हमारे युवाओं में सपने देखने की क्षमता है। इन सपनों को संकल्प में बदलने की और संकल्प को सिद्धि में बदलने की में शिक्षण संस्थाओं की भी भूमिका महत्वपूर्ण है। और आज हमारे देश का नौजवान जो सपने देखता है, उन सपनों को अपने आत्मविश्वास के साथ अपने संकल्प को पूरा करने में आज कटिबद्ध है। इसी कारण पूरे विश्व के अंदर भारत का नौजवान आज नेतृत्व कर रहा है। स्कूल और कॉलेज शिक्षा केंद्र के भर नहीं है, ये ऊंचे लक्ष्यों और ऊंचे संकल्पों को साधने की शक्ति अर्जित करने की प्रेरणा स्थली है। ये विद्यार्थियों के चरित्र निर्माण और उनके सामर्थ्य निर्माण की ऊर्जा भूमि भी है। सरकार की ओर से नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति, कौशल नीति तथा युवा विकास नीति को देश के युवाओं के सर्वांगीण विकास को केंद्र में रखकर ही तैयार किया गया है। किसी भी देश की उन्नति वहां की युवा शक्ति पर निर्भर करती है। जिस देश का युवा जितना जागृत, जितना शिक्षित और होनहार होता है, वो देश उतनी ही तरक्की करता है। युवा शक्ति के संबंध में युवाओं के अग्रदूत स्वामी विवेकानंद जी ने कहा था कि युवा शक्ति ही राष्ट्र शक्ति है। आज हमारी युवा शक्ति हमारे देश की अर्थव्यवस्था में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही है और इसके लिए हमने युवाओं की शक्ति को पहचानने और उन्हें भारत के भविष्य के निर्माताओं के तौर पर विकसित करने का एक व्यापक प्रयास किया है। युवाओं में नेतृत्व क्षमता का विकास किया जाना भी बहुत आवश्यक है। नेशनल यूथ Parliament एक ऐसा ही कदम था जिसमें देश भर के नौजवानों ने भाग लिया, देश के लोकतंत्र, प्रजातंत्र के बारे में चर्चा की, देश के विकास में चर्चा की और इसको एक युवा दिवस के रूप में संसद के केंद्रीय कक्ष में मनाया, जहां हमने आज़ादी का जश्न मनाया था। युवाओं में संवैधानिक मूल्यों और आदर्शों के प्रति जागरूकता पैदा करने के उद्देश्य से माननीय प्रधानमंत्री जी ने नो your constitution का मंत्र दिया है। हमारा लोकतंत्र तभी सशक्त होगा जब संवैधानिक आदर्शों को आत्मसात करें। हमारी युवा पीढ़ी लोकतंत्र की गतिविधियों में सक्रिय भागीदारी करे। जहां हमें संविधान में अधिकार मिलता है वहां हमारे कुछ दायित्व भी हैं। जब देश का नौजवान इस बात पर विचार करना लगेगा कि हमारे मनीषियों ने जब संविधान बनाया था उस समय अधिकार के साथ दायित्वों को निभाने की एक दिशा भी दी थी, और आज समय आ गया है कि हमने अपने अधिकारों से देश को आगे बढ़ाया है। हम हमारे दायित्वों से किस तरीके से इस देश को बढ़ा सकते हैं, हमारा उसमें क्या योगदान हो सकता है, यही संविधान के प्रति हमारी सच्ची निष्ठा होगी। हमारी संसद विश्व की सबसे विशाल और कार्यशील लोकतांत्रिक संस्था है। ये दोनों सदनों में संवाद और चर्चा की समृद्ध परंपरा रही है। हमारी संसद देश की 130 करोड़ जनता के प्रतिनिधि के रूप में सांसद या आम जन की आशाओं और अपेक्षाओं की अभिव्यक्ति करते हैं। जनता की समस्याओं और तकलीफों को कैसे समाधान हो, कैसे जनता का कल्याण हो, उसके लिए समय समय पर लोकतंत्र के अंदर सार्थक चर्चा और संवाद करते हैं। मैं इस मौके पर आप सब जुड़े नौजवानों से भी आग्रह करूंगा, कोविड के बाद मुझे आशा है कि शीघ्र ही हम संसद दिखाने के लिए एक प्रयास करेंगे और हमने संसद दिखाने के लिए अब ऑनलाइन पास की व्यवस्था भी की है। मैं विशेष रूप से एमिटी विश्वविद्यालय के चांसलर चौहान साहब से आग्रह करूंगा कि आपके यहाँ पर देश का नौजवान चाहे लोग के अंदर हो, अन्य फैकल्टी के अंदर हो, कई जगह शिक्षा प्राप्त कर रहा है, वह संसद के इस लोकतंत्र को, मंदिर को देखने आए, ताकि हमारे देश के लोकतंत्र और प्रजातंत्र में और विश्वास हो, हम इसके माध्यम से और समस्याओं का समाधान कर सकें। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने कहा था कि ताकत शरीर की शक्ति से नहीं बल्कि इच्छा शक्ति से आती है। हमें अपने युवाओं में राष्ट्र निर्माण की ऊंची इच्छा शक्ति को सुदृढ़ करना है। साथियों, मैं आपको बताना चाहता हूं, आज स्किल बेस्ड एजुकेशन से भारत का हर छात्र वैश्विक मानकों को छू रहा है। आज भारत का हर युवा वैश्विक पहचान बनता जा रहा है। ऐसे में युवा शक्ति की जिम्मेदारी अपने राष्ट्र के प्रति और समस्त मानवता के प्रति और बढ़ जाती है। आज मैं जब भी विदेश में जाता हूं, देखता हूं कि हमारा देश का नौजवान जो तकनीकी और सूचना प्रौद्योगिकी के रूप में सबसे अग्रणी है, आज उस देश के अंदर अगर इस सेक्टर के अंदर सबसे ज़्यादा विद्यार्थी नौजवान है तो भारत का है। यही हमारी प्रतिभाओं को दिखा रहा है और इसमें आपके विश्वविद्यालय का भी बहुत योगदान है। अभी मैं सुन रहा था कि 10 से ज़्यादा देशों के अंदर आप लगातार देश के नौजवानों को, आपके विद्यार्थियों को लगातार उनको जोड़ते हैं, समय-समय पर उनकी स्किल डेवलपमेंट का करने का काम भी करते हैं ताकि वह जिस देश में भी हो उस देश के अंदर भारत का गौरव बढ़ा सकें। इस फेस्टिवल के अंतर्गत युवाओं के द्वारा इनोवेशन और रिसर्च के क्षेत्र में नए प्रयोग किए हैं। इससे युवाओं की प्रतिभा और क्षमता को निखारने का अवसर मिलता है। ये अत्यंत हर्ष की बात है कि हजारों की संख्या में बच्चों और युवाओं ने इस एमिटी यूथ फेस्टिवल में भाग लिया है और इस कार्यक्रम को जीवंत बनाया है। मैं समझता हूं आज का दिन यहाँ उपस्थित युवा शक्ति के लिए एक संकल्प लेने का दिन है। हम अपनी गौरवशाली सांस्कृतिक विरासत पर अपने वैभवशाली भविष्य की नींव रखेंगे। दरअसल इसी प्रकार के कार्यक्रम देश की युवा शक्ति को नई दिशा देते हैं और निश्चय ही एमिटी विश्वविद्यालय उसमें अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। साथियों, युवाओं में असीम क्षमता होती है, वे नई ऊंचाइयां छूना चाहते हैं और उस लक्ष्य की ओर दृढ़ संकल्पित होकर कार्य करते हैं। आवश्यकता है बस उसको संबल देने की, उसको नई दिशा देने की और उनकी इच्छाओं, उनकी अपेक्षाओं को संवर्धन करने की। मुझे आशा है आपका विश्वविद्यालय इसके लिए लगातार प्रयास करेगा। मेरी युवा शक्ति से आग्रह है कि वे अपने सपनों को पूरा करने के लिए आत्मविश्वास और प्रतिबद्धता के साथ कार्य करने के लिए नित्य नए कीर्तिमान स्थापित करें। इससे हमारा देश का गौरव पूरे विश्व में स्थापित होगा। मुझे पूर्ण विश्वास है एमिटी यूथ फेस्टिवल जैसे कार्यक्रम से युवाओं में नई ऊर्जा, नई प्रेरणा का संचार होगा। भारत दिन प्रतिदिन प्रगति और विकास की नई ऊंचाइयों को छूता रहेगा। और मेरा आपसे ये आग्रह है कि हम समय-समय पर हमारे विद्यार्थियों को भी और जो हमारे विद्यार्थी अध्ययन करके यहाँ से निकल गए हैं उनके साथ भी विश्वविद्यालय लगातार संपर्क में रहे और समय-समय पर उन विश्वविद्यालय निकले हुए नौजवानों ने जो अपने अपने क्षेत्रों के अंदर जो महत्वपूर्ण कार्य किए हैं, जो उपलब्धियां हैं, इस फेस्टिवल के माध्यम से उनकी की गई उपलब्धियां, उनके किए गए नए प्रयासों जो देश के अंदर आगे ले जाने का काम कर रहे हैं, उनको भी हमारी इस वर्तमान पीढ़ी को बताएं कि यहां से निकलने वाला विद्यार्थी ने हमारे देश का नाम पूरे विश्व के अंदर गौरव के रूप में बढ़ाया है और किस तरीके से अपनी क्षमता के आधार पर नए टेक्नोलॉजी के माध्यम से, नए इनोवेशन के माध्यम से किस तरीके से उन्होंने इस देश के अंदर जहां पर स्किल्ड करने का काम भी किया है, जहां पर नई टेक्नोलॉजी और उसके साथ नए ऐसे काम किए हैं जिससे भारत के अंदर रोजगार देने का काम भी किया है। हमें इस वर्तमान पीढ़ी को, हमारी जो भावी पीढ़ी निकल गई यहाँ से, समय समय पर उनके कार्य को भी इस फेस्टिवल के माध्यम से बताने की आवश्यकता है। मैं पुनः एमिटी विश्वविद्यालय प्रशासन, उनके संचालकों को बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं कि उन्होंने आयोजन किया। आप सबको बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।